इस वक्त हम घटना स्थल पे मौजूद हैं। बोट से हम जा रहे हैं पुल के पास जो कल दूसरी बार गिरा है। ये देखिए, ये ये अगुवानी सुल्तानगंज गंगा ब्रिज है। एक साल के अंदर दूसरी बार गिरा है। करीब इसके चार पिलर जो हैं वो नदी में समा गए हैं। 250 मीटर हिस्सा जो है पानी में गिरा है। आपको हम तस्वीर जो है वो बोट से दिखा रहे हैं। एसडीआरएफ की टीम जो है वो हमारे साथ है। ये देखिए, चार पिलर नदी में समाये हुए हैं। यहाँ पे 2015 से ही ये जो पुल है वो बन रहा था। 2015 से ही निर्माण कार्य चल रहा था। 1710 करोड़ की लागत से ये पुल का निर्माण हो रहा था। ये पुल आठ साल से बन रहा है। 2019 में इसको कंप्लीट होना था, लेकिन अब तक नहीं हो पाया। 2023 के अक्टूबर में इसको कंप्लीट होना था, लेकिन उससे पहले दूसरी बार जो है ये पुल गिरा है। पिछले साल तीस अप्रैल 2022 को भागलपुर साइड से पुल गिरा था, इस बार खगड़िया के साइड से गिरा है। इसकी लंबाई जो बताई जा रही है वो करीब तीन किलोमीटर है। इस पुल की जो है वो लंबाई है। इस घटना के बाद से बिहार सरकार पे लगातार सवाल उठ रहे हैं। विपक्ष, जो मुख्य विपक्षी दल है बीजेपी, लगातार बीजेपी का कहना है कि ये पुल जो है भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया है, लगातार भ्रष्टाचार हो रहा है। बड़ा सवाल ये भी उठ रहा है कि जब पहली बार पुल गिरा था पिछले साल, तो जो कंपनी इसके निर्माण कार्य में लगी थी उसको क्यों नहीं बैन किया गया, उसी से क्यों काम फिर कराया जा रहा है? तो उसी कंपनी से दोबारा काम कराया गया और दोबारा भी जो है ये पुल गिरकर जो है वो ध्वस्त हुआ है। स्थानीय लोग भी यहाँ पे काफ़ी आक्रोशित हैं। उन लोग कह रहे हैं कि दो चौकीदार कल यहाँ पे ड्यूटी कर रहे थे, वो लोग लापता हो गए हैं। ग्रामीण जो है ऐसा आरोप लगा रहे हैं, लेकिन इसकी आधिकारिक पुष्टि जो है अब तक नहीं हुई है। हम थोड़ा पुल के पास और चलेंगे, जो ध्वस्त वाला एरिया है वहाँ पर हम और नज़दीक चलेंगे और आपको नज़दीक से दिखाएंगे कि देखिए किस तरह पुल जो है वो भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गया है। सवाल लगातार उठ रहा है कि आ, कंपनी को जो है ब्लैकलिस्टेड क्यों नहीं कराया जा रहा है, क्यों उसी बीजेपी साफ तौर से कह रही है कि जिस जो कंपनी ये पुल बना रही है, बिहार में कई सारे प्रोजेक्ट उसके पास हैं, तो उस कंपनी को क्यों नहीं ब्लैकलिस्टेड किया जा रहा है। तो सरकार की उस कंपनी के साथ सेटिंग है। शाहनवाज हुसैन जो भाजपा के प्रवक्ता हैं वो भी ऐसा आरोप लगा रहे हैं। आप तस्वीर देखिए, देखिए अगर ये पुल चालू रहता तो सोचिए कितना बड़ा हादसा यहाँ पर हो सकता था। हम और थोड़ा आगे चलने की आ, गुजारिश करेंगे एसडीआरएफ की टीम से, थोड़ा हमें और नज़दीक ले चलिए ताकि हम जो चीज़ें हैं उसको क्लियरली जो है दर्शकों को दिखा सकें। आ, कहा यह जा रहा है कि शायद ये हिंदुस्तान का ऐसा पुल है जो उद्घाटन होने से पहले ही जो है वो दो बार गिर गया है। एसडीआरएफ की टीम कल से लगातार यहाँ पर मौजूद है, हर चीज़ पर नज़र रखी हुई है, लेकिन स्थानीय लोगों में भी बहुत नाराज़गी, वो साफ तौर से स्थानीय ग्रामीण कह रहे हैं कि पुल को जो है इसका फिर से निर्माण कराया जाए, दूसरी कंपनी को दिया जाए। स्थानीय लोगों की यही मांग है, क्योंकि अगर कल पुल बनकर तैयार भी हो जाता है तो फिर इस तरह की घटना हो सकती है। हम थोड़ा सा किनारे के साइड है क्योंकि ज़्यादा अंदर जाना भी खतरनाक हो सकता है। आप तस्वीरें देखिए, एकदम जो पिलर्स नीचे गिरे हुए हैं, स्ट्रक्चर गिरा हुआ है, हम आपको वो दिखा रहे हैं। काफ़ी नुकसान हुआ है, अभी जो है पथ निर्माण विभाग जो है वो डिप्टी सीएम तेजस्वी के पास है, वो कह रहे हैं कि जो भी नुकसान हुआ है वो ठेकेदार पर आएगा, सो कोई भी बक्सा नहीं जाएगा। हम लोगों ने विस्तृत जांच के आदेश दिए। तेजस्वी अपने तरफ से जो बातें कहनी वो कह रहे हैं, लेकिन पुल गिरा है। आपको एक बड़ी बात बताते हैं कि पर, खगड़िया के परबत्ता से विधायक हैं जेडीयू के संजीव सिंह, उन्होंने इसी साल 2023 में 15 मार्च को विधानसभा में कहा था कि पुल के पिलर में क्रैक आ रहा है, सो इसको चेक कराया जाए, नहीं तो फिर से ये घटना हो सकती है। तो सदन में तेजस्वी ने खड़ा होकर कहा था कि हम जांच कराएंगे, कोई भी गड़बड़ी नहीं होने देंगे, लेकिन उसके बाद भी जो है ये पुल गिर गया है, इसलिए बीजेपी और ज़्यादा हमलावर हो गई है। और जो जदयू विधायक हैं संजीव सिंह, वो खुद कह रहे हैं कि मैंने पहले ही आगाह किया था, लेकिन मेरी बातों पर जो है ध्यान नहीं दिया गया। अगर ये भी बात सही है कि अगर संजीव सिंह की बातों पर ध्यान दिया जाता, यहाँ पर पिलर में जिस तरह से वो क्रैक की बात कह रहे थे उसको चेक किया जाता, तो शायद इस घटना को रोका जा सकता था। किसी मजदूर की मौत नहीं हुई है। कल रविवार को दूसरी बार ये पुल गिरा है, कल निर्माण कार्य नहीं चल रहा था। अगर कल मजदूर यहाँ होते तो कई मजदूरों की जो है वो मौत हो सकती थी। आप देखिए एकदम बिल्कुल पास से हम आपको ग्राउंड जीरो से जो है वो तस्वीर दिखा रहे हैं, जो हालात हैं यहाँ पर। देखिए, बस यही है कि अगर पुल का उद्घाटन हो गया होता उसके बाद ये घटना होती तो बहुत बड़ी तबाही मच सकती थी, कई लोगों की मौत हो सकती थी। एक बड़ी बात यह है कि हम जो पुल को देख रहे हैं, जगह जगह दरार है यहाँ पे। आप देखिए सामने ये नीचे का एक गोल सर्किल हम आपको दिखा रहे हैं, इसमें भी हमें जो है वो क्रैक्स नजर आ रहे हैं। तो जो नीचे का पोर्शन है वही कहीं ना कहीं कमजोर दिख रहा है। तो अब सवाल ये भी उठ रहा है कि ये क्या आने वाले समय में आगे का भी हिस्सा जो है वो टूट कर गिर सकता है? इसका जवाब ऐसे जो है जांच रिपोर्ट में ही सामने आएगा। 2022 में जब अप्रैल में स्ट्रक्चर गिरा था इस पुल का भागलपुर साइड से, तब आईआईटी रुड़की की टीम ने जांच किया था और टीम ने यह कहा था कि तेज आंधी तूफान के कारण पुल गिरा, लेकिन लोग ये कह रहे हैं कि उस समय आंधी तूफान आया ही नहीं था, सो रिपोर्ट जो है वो गलत दिखाया गया। तो बार बार आरोप लग रहा है कि घटिया सामग्री का जो है इस्तेमाल इसमें हो रहा है। बता दें जब 2022 में पुल गिरा तो उस समय एनडीए की सरकार थी, बीजेपी कोटे के मंत्री नितिन नवीन है, उनके पास पथ निर्माण विभाग था और इस बार जो है वो पथ निर्माण विभाग जो है तेजस्वी के पास है। तो घटना के बाद से जमकर जो है वो राजनीति हो रही है और निशाने पर नीतीश इसलिए है क्योंकि ये उनका ड्रीम प्रोजेक्ट था। ये एरिया जो है खगड़िया से भागलपुर को कनेक्ट करता, फिर जो लोग कांवर लेके देवघर जाते हैं उनको भी जो है बहुत आसानी होती। तो एक ड्रीम प्रोजेक्ट था, गंगा नदी के ऊपर ये पुल बन रहा था, लेकिन जिस तरह से दो बार भड़बड़ा कर ये पुल एक साल के अंदर गिरा दो बार, उससे सरकार के कामकाज पर सवाल उठ रहे हैं। नीतीश कहते हैं कि हम भ्रष्टाचार से समझौता नहीं करेंगे, लेकिन उसी कंपनी से क्यों फिर काम आप करा रहे हैं जिसके कामकाज के दौरान ही पहला पुल गिरा है, पहली बार भी गिरा था और दूसरी बार भी अब गिरा है। तो सवाल नीतीश पे भी उठ रहे हैं। आप देखिए नीचे का जो स्ट्रक्चर है वो देखिए, हम आपको एक बार स्ट्रक्चर की भी तस्वीर यहाँ पे दिखा रहे हैं, क्योंकि जो नीचे का बेस पोर्शन है वही कमज़ोर यहाँ पर नज़र आ रहा है। अब जांच की बात कही गई है, आनन फानन में सीएम, डिप्टी सीएम और जो अपर मुख्य सचिव हैं पथ निर्माण विभाग के प्रत्यय अमृत, उन्होंने जो है बैठक की है, विस्तृत जांच के आदेश दिए गए। ये कहा गया है कि दोषियों को चिन्हित कर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन लोग कह रहे हैं, स्थानीय लोग, बीजेपी कह रही है कि पहली बार जो पुल गिरा था उस पर तो किसी पे कार्रवाई नहीं हुई, आप उसी कंपनी से काम करा रहे हैं, फिर उसी कंपनी से भी काम अभी भी कराया जा रहा है। तो सरकार जो बोलती है उस पर भी जो है अब सवाल उठाया जा रहा है। ये देखिए, जो नीचे का पोर्शन है वो कहीं ना कहीं कमज़ोर नज़र आ रहा है, पुल में जगह जगह दरारें हैं। तो अब सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या इसकी मॉनिटरिंग नहीं की जाती है, सिर्फ धड़ल्ले से निर्माण कार्य चल रहा था। ये भी जो है एक बड़ी बात है। समय समय पर चाहिए कि अगर ड्रीम प्रोजेक्ट है, एक बड़ा पुल बन रहा है तो उसकी मॉनिटरिंग हो कि स्थिति क्या है, लेकिन शायद लगता है उसकी मॉनिटरिंग जो है वो नहीं की जा रही है। हम फिर से यहाँ से यू टर्न ले रहे हैं और जो टूटा हुआ पुल है जो कल धाराशायी हुआ है, हम उस, आपको उसको हम फिर से दिखाने की जो है वो कोशिश करेंगे। एसडीआरएफ के बोट पर इस वक्त हम हैं। देखिए, आपको हम तस्वीरें सब चीज़ हम बोट पे इसलिए आए हैं ताकि आपको हकीकत दिखा सके। जिस तरह से आरोप लग रहा है कि सरकार भ्रष्टाचार में लिप्त है, तो सच्चाई क्या है वो आप खुद देखकर जो है वो समझ सकते हैं। हम इस वक्त गंगा नदी में ही हैं। Camera person Shailesh, camera person Shailesh आपको ये सारी तस्वीरें जो है वो दिखा रहे हैं। अब हम पीछे की तरफ लौट रहे हैं और आप थोड़ा देखिएगा जो कल घटना हुई है, आप उसको हम आप उसकी एकदम एक्सक्लूसिव तस्वीर आपको हम जो है बोट से वो यहाँ पे दिखा रहे हैं। कैमरा पर्सन शैलेश जो है एक एक चीज़ आपको यहाँ पे अपने कैमरे के जरिए दिखा रहे हैं। चार पिलर जो है वो आ, नदी में समा गए हैं। लगभग 80 परसेंट काम इसका पूरा हो गया था। अक्टूबर में इस पुल का उद्घाटन होना था, लेकिन उसके पहले ही इस तरह का हादसा हुआ। इसलिए जो लोग हैं वो डिमांड कर रहे हैं कि नहीं, इस पुल को जो है फिर से बनाया जाए, नहीं तो पता चलेगा कि आने वाले समय में कोई तीसरा हिस्सा कहीं पे भी गिर जाएगा। जड़ जो बेस पॉइंट होता है वही कमज़ोर नज़र आ रहा है पुल का। और देखिए, एक बहुत बड़ी कंपनी के पास इसका ठेका है, बिहार में कई बड़े प्रोजेक्ट उस कंपनी के पास है। सवाल उठ रहा है कि उनको आकर यहाँ पे हर समय निरीक्षण करना चाहिए कि आप देखिए कि काम काज ठीक से हो रहा है या नहीं, लेकिन शायद कंपनी की तरफ से कोई विजिट नहीं करता और शायद सरकार के तरफ से भी कोई यहाँ विजिट नहीं करता है। जदयू विधायक संजीव सिंह लगातार कह रहे थे कि टीम को यहाँ पर भेजिए, पिलर्स में दरार आ रहे हैं, दूसरी बार भी पुल गिर सकता है। विधानसभा में तेजस्वी ने आश्वासन दिया था कि नहीं, हम जांच कराएंगे, तो क्या आपने जांच कराया या नहीं कराया, क्या हुआ, रिपोर्ट आया कि नहीं आया, तो ये सब का जवाब भी जो है वो तेजस्वी को देना चाहिए। लेकिन हाँ, पुल एनडीए सरकार में भी गिरा, अब महागठबंधन सरकार है तब भी गिरा, तो दो तो सवाल तो दोनों से ही जो है वो पूछे जाएंगे। लेकिन बीजेपी विपक्ष में है इसलिए वो ज़्यादा सवाल उठा रही है। एक बात ये सामने आ रही है कि दो गार्ड्स यहाँ पे कल ड्यूटी दे रहे थे, वो लोग लापता हो गए हैं, ऐसा बात स्थानीय लोग कह रहे हैं। लेकिन जो आधिकारिक पुष्टि जो है इसकी फ़िलहाल वैसी तो हमें यहाँ पे अब तक हमने न सुनी है, न किसी अधिकारी को ऐसे बोलते हुए देखा है कि दो लोग लापता हुए हैं। लेकिन तस्वीर फिर भी आप देखिए, देखिए यही वो पिलर्स हैं जो कल नदी में समा गए थे। हम आपको एबीपी न्यूज़ पे एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहे हैं। 250 मीटर हिस्सा जो है वो नदी में समा गया है। जो पिछले साल घटना हुई थी उसमें करीब 100 मीटर हिस्सा जो है वो नदी में समा गया था। तो अब कब इसका दोबारा काम शुरू होगा, क्या उसी कंपनी को दिया जाएगा, ये सब सवाल जो है इसका जवाब ज़रूर सरकार को वो आ, देना होगा। मैं फिर बता दूं कि शायद हिंदुस्तान में ऐसा शायद ये पहला पुल है जो उद्घाटन से पहले ही दो बार आ, जो है वो गिर चुका है। आपको पिलर्स की देखिए जो पोर्शन ध्वस्त हो चुका है आपको हम वो दिखा रहे हैं। ये देखिए जो पोर्शन पूरा पूरी तरह डैमेज हुआ हुआ है, गिर पड़ा है नीचे की तरफ, हम वो आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए अगर पुल चालू होता तो समझिए बहुत बड़ी घटना जो है वो यहाँ पर हो सकती थी। आठ साल से पुल का काम हो रहा है, 2019 में ये पूरा नहीं हो पाया, फिर 21 टारगेट था उस समय भी पूरा नहीं हो पाया। तो आखिर इतना लंबा समय क्यों लग रहा था, इसका भी जवाब जो है ना सरकार के पास है और ना ही इस कंपनी के पास है। तो आप देखिए हर तरफ यहाँ पर जो है आपको जो पुल डैमेज हुआ है उसी की तस्वीर यहाँ पे नज़र आ रही है। गंगा नदी के ठीक ऊपर ये जो पुल है वो बन रहा था। तो तस्वीरें ग्राउंड जीरो से हम लगातार आपको दिखा रहे हैं। हम इस वक्त एसडीआरएफ की बोट पर हैं, सावधानी के साथ हम भी बोट में हैं और हर चीज़ आपको हम ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जनता भी समझे, ताकि आप भी समझ सकें कि आखिर यहाँ पे हो क्या रहा है। क्या भ्रष्टाचार का पुल बन रहा था? लोग तो यही कह रहे हैं कि ये भ्रष्टाचार का पुल बन रहा था, सरकार भ्रष्टाचार में लिप्त है, कई लोगों की जान जा सकती थी अगर ये पुल चालू रहता तो। तो आप तस्वीरें जो है आप ग्राउंड जीरो से जो है वो हम आपको बोर्ड पर से दिखा रहे थे। कैमरा पर्सन शैलेश जो है यहाँ की एक एक तस्वीर कैमरे में कैद कर रहे हैं ताकि वो हम आपको जो है वो दिखा सकें। बिहार में भ्रष्टाचार की बहार है, ऐसी बात अब लगातार कही जा रही है, क्योंकि विपक्ष को बैठे बैठाए एक मुद्दा भी मिल गया है। दूसरी बार पुल जो है वो बनने से पहले ही गिरा है, तो विपक्ष इस मुद्दे को जो है पकड़ चुका है और लगातार निशाने पर डिप्टी सीएम तेजस्वी भी हैं, क्योंकि जो पथ निर्माण विभाग है वो उन्हीं के पास है। और जो नीतीश कहते हैं कि और जो जेडीयू कहती है कि भ्रष्टाचार से जीरो टॉलरेंस की नीति है, तो इस पे भी बीजेपी चुटकी ले रही है कि जो कंपनी पुल बना रही है उसी कंपनी के काम के कारण पुल बार बार गिर रहा है, तभी आप लोग उसी से काम करवा रहे हैं, ऐसा क्यों आखिर? फिर आपकी जीरो टॉलरेंस की जो नीति है वो कहाँ गई भ्रष्टाचार को लेकर? तो सवालों के घेरे में लगातार जो है वो यहाँ पे बिहार सरकार भी है। तो ये पूरी जो स्थिति थी हमने बोर्ड पर से वो आपको जो है वो दिखाई है। अब जांच रिपोर्ट का हमें भी इंतजार रहेगा। कैमरा पर्सन शैलेश के साथ शशांक कुमार, abp news, Khagaria.